अब दोस्तों सब्सक्राइब कर दोस्तों सब्सक्राइब कर दोस्तों एसे राइटिंग का हमारा प्रोग्राम चल रहा था इसमें बहुत सारे इसमें से एक आपने जो पहला वीडियो है उसमें देख लिया था और एक अच्छा ऐसे कैसे लिखा जाता है इसके बारे में थोड़ा सा जो एड़्वाइज है वो भी आपने देखी थी और उसी के आधार पर हमने कोरोना वाइरस पेंडिमिक पर एक एससे लिखा था अब य या इस प्रकार से भी पूछ सकता है कि को वैक्सीन और जो जो कोवी शील्ड है उस पर लिखिये उस पर एक से लिखिये या यह है क्या इसके बारे में बताइए ऐसे तो यह में में जो जी YouTube के पेपर होते हैं उन्पे क्वेस्टन बन सकता है और एसे का एक अच्छा टॉप लीजिए जिसके बारे में आधी अधूरी जानकारी रखते हैं यानि शुरुवात आप कर दें जोश में आकर और अंत तक पहुंचते पहुंचते आपकी हवा ऐसा करने से आपका फ्लो खराब हो जाएगा और आपकी जो राइटिंग स्किल है उस पर प्रभाव पड़ेगा ये सब काम है और समय की भी बचत होती है तो देखिए यहां ड्राफ्ट बनाना आवश्यक होता है ड्राफ्ट बनाने से फायदाई होगा कि आपसे कुछ भी छूटेगा नहीं जो महारती ही होते हैं अच्छा खासा निबंद लिख लेते हैं वो ड्राफ्टिंग करने से बचते हैं कि इसमें समय की बरबादी होती है लेकिन मेरी सलाह ये है कि ड्राफ्ट सभी को बना लेना चाहिए क्योंकि इससे आप जितनी भी गैर जरूरी चीजें होती हैं मतलब जितनी भी बेकार चीजें हैं उन्हें लिखने से बचते हैं और जितनी भी जरूरी आवशक सामागरी है उसी को अपने निबंद में शामिल करते हैं असल में यहाँ पर निश्चित सब्ज सीमा है मतलब 700 शब्दों के अंदर ही आपको ढालना है उससे थोड़ा बहुत 19-20 चलेगा लेकिन उस वर्ड लिमिट के आसपास ही आपको रहना है तो उतने में आप बहुत जादा नहीं लिख सकते ऐसा नहीं कि अपने विचारों के जो घोड़े हैं उन्हें आपने खुला छोड़ दिया है और वो दोड़ रहे हैं बेलगाम होके ऐसा नहीं है ऐसा अगर आप करेंगे तो एक ही ऐससे में आपका तीन घंटा समय जो है वो चला जाएगा बागी दो जो है वो ऐसे ही रह जाएंगे ये काम नहीं करना है प्र चर्चा करनी है अब चर्चा कैसे करेंगे तो पहले आँ आप शुरुवात कर सकते हैं कि बिगेस्ट वैक्सिन रोल आउट इन इंडिया हिस्ट्री मतलब इंडियन हिस्ट्री इसके बाद इंडिया बीइंग इस प्रकार से आप इसमें हेडिंग डाल सकते हैं देखिए नि नीचे आप देख रहे हैं इसके बाद नीचे है कि हाव डू कोविशिल्ड और को वैक्सिन वर्क और कॉंसर्ण रिगार्डिंग अंटेस्टेड वैक्सिन इस प्रकार से आप समापन करेंगे देखिए जो कंक्लूजन होता है वहाँ पर थोड़ा सा आपको सालूशन देना बहुत सारी कापियों के बंडल होते हैं और सब जो है वो एक ही बात को घुमा फिरा कर लिखे रहते हैं तो उसमें उन्हें कुछ अलग की तलाश होती है और वो अलग अगर आप करते हैं यानि थोड़ा सा अट्रेटिव से बनाते हैं तो पढ़ने में इंट्रेस्ट जगे करिए कि हाली में जो ड्रक्स कंट्रोलर जनरल आफ इंडिया है यानि DCGI उन्होंने देश में जो कोरोना वाइरस का पूरा प्रकोब चल रहा है उसके खिलाब वैक्सीन का सीमित उपयोग करने के लिए मतलब एक लिमिटेड यूज करने के लिए परमिशन दी है और यहाँ कोवी शिल्ड और को वैक्सीन जो है इसको परमिट प्राप्त हुआ है या अप्रूबल प्राप्त हुआ है वही चीज़े यहाँ बताई गई है इसे आप देख लीजे कि दा इस्टेज इस सेट फॉर बिगेस्ट वैक्सीन रोल आउट इन इंडिया इंडिया इस्टी लगता है कि अभी पूरा जो व्यापक इस्तिमाल है वो नहीं शुरू हुआ है ऐसा नहीं कि पूरे देश में बाट दिया गया है कि सबको लग जाए अभी इसका सीमित इस्तिमाल किया जाएगा और इसके पीछे रीजन क्या है तो अभी टेस्टिंग कायदे से नहीं हुई इसकी जो पूरी एकदम जाच पड़ताल है परक है वो कंप्लीट नहीं हुई है और गॉर्मेंट ने जलबाजी में से मार्केट में उतार दिया है तो ऐसे में इसको फैला कर अगर लगवाएंगे तो इसका जो साइड इफेक्ट है वो भी फैल जाएगा और यह वायरस से भी ज्यादा गंभीर खतरा हो सकता है इसलिए पहले से मित इस्तिमाल करेंगे इसके बाद देख लीजे यहां कहा जा रहा है कि इमर्जेंसी कंडिशन कोवी शील्ड बाइद सीरिम इंस्टिटूट आफ इंडिया यहां जो SII है उसके द्वारा कोवी शील्ड और को वैक्स और यहां फैलाने का काम है यह इन इंस्टिटूट और इन जो भारत बायोटेक है उसके द्वारा आप देख रहे हैं वैसे कोवी शील्ड का डेवलप्मेंट जो आक्सपोर्ड यूनिवर्सिटी है उसके सोजनी से हुआ है यह आप जानते हैं यह कुछ बाते हैं मतलब इन के मामले हैं उनी को डाला गया है लेकिन आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि कोवी शील्ड और को वैक्सीन जो है यह यह बारा मतलब यहां पर यह जो वैक्सीन है इनके बारे में चाहा जा रहा है इस वैक्सीन के नाम है इन्होंने केंद्रिया औशदी मानक नियंतरण संगठन जो CD-SCO है उसके समक्ष आपात का लिन यानि जो इमर्जंसी कंडिशन होती है उसमें यूज के लिए मंजूरी पाने ही तो आवेदन किया था मतलब यह लोग आवेदन करते हैं कि मुझे पर्मिट किया जाए या मुझे अप्रूबल दिया जाए ताकि हम इसे बेज सकें य इसका मतलब यह है देखिए सीमित इस्तिमाल का मतलब वही है कि अभी नैदानिक परिक्षण जो है यानि एकदम जो अंतिम निसकर्श वाला टेस्ट होता है वो टेस्टिंग अभी कंप्लीट नहीं हुई है और उससे पहले ही गवर्मेंट आफ इंडिया ने इसे लांच कर आती है या इसका जो यहां पर इम्यून सिस्टम पर प्रभाव पड़ता है या इसका जो इफेक्टिवनेस है उसके बारे में इनकी पूरी जवाब देही है मतलब कंपनियों की और इससे संबंधित जो डेटा है वो नियमित रूप से इन्हें दिखाना पड़ेगा यानि पेश करना पड़ेगा गॉर्मेंट आफ इंडिया के सामने लेकिन असली जिम्यदारी गॉर्मेंट की है और गॉर्मेंट ने यहां पर थोड़ी सी जल्दबाजी दिखाई है इसी वज़े से विरोध भी हो रहा है ये कुछ बात है इसके बाद यहां इमर्जंसी मंजूरी का कारण क्या हो सकता है ये भी आप लिख सकते हैं तो जैसे देखिए जो महामारी है उसकी मौझूदा इस स्थिती को अगर देखा जाए तो बहुत लंबा समय गुजर गया मतलब जन्वरी में भारत में पहला केस 2020 में देखा गया था और उसके बाद से लेकर मार्ज तक आ पहले एकदम आम धर्रे से चल रही थी वैसे नहीं चल रही है उसमें तरह तरह की दिक्कते हैं लोग डर रहे हैं तो इस वज़े से गॉर्मेंट आफ इंडिया ने यहाँ पर ततकाल में वैक्सिन को अप्रूबल दे दिया कि इसे इस्तिमाल करना शुरू करना चाहिए मतलब म्यूटेंट बन रहा है और म्यूटेंट बनने का मतलब क्या होता है जो जेनेटिकल उसका स्ट्रक्चर है उसमें चेंज आ रहे हैं और परिवर्तन जो होता है यानि म्यूटेशन होता है उसमें यह समस्या होती है कि चेंजेस जो है वो धीमी रप्तार में नहीं आते वो बहुत rapidly होते हैं मतलब तेज रप्तार में होते हैं कब वो अपना स्वरूप बदल लेगा और एकदम से जो हमारा immune system है उस पर हमला बोल देगा यानि इस वाले जो कोरोना वायरस है इसको तो हम ब्लैक बेल्ट करवा दीजे तो वो ब्लैक बेल्ट बनकर आएगा तो अपना जो प्रतिरक्षा का काम है और बहतर तरीके से कर लेगा वही हाल यहां वायरस का भी हो सकता है मतलब वो जो mutation है वो यहां भारत में भी आ सकता है यह गवर्मेंट की चिंता का विशय था तो इसलिए समय रहते पहले वैक्सीन का ट्रायल किया जाए और वैक्सीन सबको लगवा दी जाए ताकि लोग इसके प्रतिरक्षा अपनी डेवलप कर सके यह कुछ चीजे हैं अब यह जो Center Drugs and Standard Committee है जिसे के आपने अभी सुना है CD-SEO on 3rd January 2021 यह latest data है तो इसको भी आप इसमें डाल सकते हैं जहां factual data है उसको इसको इस्तिमाल करने में हिच की चाना नहीं है उसको एकदम भरपूर मात्रा में यूज करना है This allow the vaccine Covishield from Serum Institute of India and weared on the Oxford Estagena vaccine and co-vaccine मतलब यह जो vaccine है Covishield वाली यह develop कहां पे हुई है यह जो Estagenica vaccine है Oxford वाली वहां से इसका origin माना जाता है और एक देशी है एकदम देशी कही जा रही है Covaxine जो कि भारत बायोटेक ने डेवलप की है To be offered to health care workers and frontline workers in India पहले ही किसको लगेगी जो health care workers है और जो frontline workers है उनको लगेगी government का ऐसा मानना है कि यह जो workers हैं यह संक्रमण के सबसे ज्यादा नजदीक हैं मतलब जो covid के patient हैं उनकी भी देख रेक कर रहे हैं इसके अलमा जो doctors है medical staff है वो सब इसी महामारी वाले इलाके में अपना काम लगातार कर रहे हैं सबसे ज्यादा खतरनाक पेशा यही था doctors का से अपनी जान गवा बैठे तो यह चिंता का विशह था इसलिए government of India ने पहले जो trial की शुरुवात है वो यहीं से करने का प्लान बनाया है इसके बाद यहां पर कहा गया कि the health ministry has said three crores such personal considered at high risk for the covid-19 will be given the vaccine for free यहां tree लिखा हुआ है यह free होगा ठीक है तो यह vaccine इने मुफ्त यह इस प्रकार के workers हैं मतलब यहां पर high risk वाले area में काम करने वाले लोग हैं चाहे वो medical staff हो या कोई भी स्वयंग सेवी संगठन से जुड़ा हुआ या इस प्रकार का व्यक्ति हो जो कि नजदीक जाकर इस महामारी में घुश कर सेवा कर रहा है लोगों की तो उसको vaccine पहले दी यहां आपको बीच में जो मध्यम मारग है उसको लेकर चलना है और ज्यादा तरफदारी आपको जो GOI है यानि government of India है उसी की करने ही यह बात सही है कि थोड़ी जल्दबाजी दिखाएगी है तो उसको भी आप लिखेंगे इसको यहां launch करने में थोड़ा सा जल्दी कर दिय government में थोड़ा इसकी testing वगएर हो जानी चाहिए थी लेकिन उसके साथ आपको यह भी तर्क देना होगा वहाँ essay में या जो आप answer writing करेंगे कि इसको जल्दी launch करने का purpose क्या था वही जो mutation वाला मामला है उससे डर लग रहा था इसके अलावा कितने समय तक ऐसे ही बाध कर रख in less than a fortnight यह अलग-अलग मत हैं लोगों के अपने अपने विचार है तो उसको आप लिख सकते हैं तो यहां restricted use in emergency situation इसको लिख कर आप अपना काम समाप्त कर सकते हैं मतलब यहां पर government of India का favor अगर आपको करना है और करना ही पड़ेगा तो यह वाली जो line है यह आपकी काफी ज ज्यादा डर रही है और यह ब्रिटेन में देखी गई है ब्रिटेन में जो इसका दूसरा यहां एक तरह से फ्लो चल रहा है लहर चल रही है उसमें यह देखा गया कि वाइरस अपना स्वरूप बदल कर लोगों पर हमला हमला कर रहा है और लोग इससे संक्रमित भी हो रहे पहले तो यह धारणा थी देखिए जब COVID-19 का प्रकोप फैला तो उस समय डबलो यह यह जितने भी बड़े-बड़े health organization थे उनका ऐसा मानना था कि यह coronavirus आधी से अधिक आबादी को पहले infect करेगा मतलब अपने संक्रमण के दायरे में लेगा और उसके बाद उसमें से जितन धल जाएगा इन्हें अपने अंदर accept कर लेगा ठीक वैसे ही जैसे जुकाम का वाइरस होता है रायनो वाइरस जो की जुकाम फैलाता है वो भी तो वाइरस जनिती रोग है लेकिन वो ठीक हो जाता है कुछ समय बाद हमारा फेपड़ा हमारा जो respiratory system है वो इसे absorb कर लेता है त यह कुछ तर्क है जिने कि आप यहां यूज कर सकते हैं अब यहां पर कहा गया है कि Covaxin has been developed based on inactivated SARS-CoV-2 strain culture at the National Institute of Virology मतलब National Institute of Virology का जो सौजन ने है उसके त्वारा इसे डबलब किया गया है an ICMR body यह कुछ हमने देखा तो यह सब तर्क है यह जो तर्क आप देख रह ग्यानिकों के बयान या जो डॉक्टर से उनके बयान आप डाल सकते हैं इस प्रकार से अलग-अलग लोगों की जब आप वाकियों को इसमें डालेंगे इंक्लूड करेंगे तो आपका निबंद जो है वो और ज्यादा ज्वलंत हो जाएगा यह कुछ बात हैं अब यहां प इसकी जो यहां एक्जिस्केंस है वो कहां पर होती है चिंपैंजी में होती है और इस वाइरस वेक्टर में वाइरस की जो बाहरी लेयर होती है यानि उपर की सतव होती है उस पर मौझूद सार्सकोप्टू स्पाइक प्रोटीन जिसे की प्रोट्यूशियन्स कहा जाता है इसका अनुवानशिक पदार्थ सामिल होता है, मतलब इसमें जो जेनिटिकल इसका पदार्थ है, वो शामिल होता है, जो कि मनुष्य की जो cells होती है, मतलब human cells होती है, उनके साथ जोडने वे सहायता करता है, तो यह इसकी scientific प्रक्रिया है, जिसको कि आपको यहाँ उसी लाजे में लिखना होगा, मतलब scientific जो वर्ड है, उनके को यूज करके लिखना होगा, point wise आप लिख सकते हैं, paragraph में लिख सकते हैं, इसके अलावाँ शरीर का इम्म्यून सिस्टम होता है, वो इस protein को, मतलब यह जो protein है, इसको एक खत्रे के रूप में पहचानता है, और इसके खिलाब antibody का निर्माण करता है, तो अब आपने समझा है, यहाँ पर वाइरस को भगाने के लिए, या वाइरस से लड़ने के लिए तरीका क्या है इस vaccine का, शरीर को इस बात का आभास दिलाना, जैसे आपको यह vaccine लगा दी गई, तो उसके बाद आपको यह aware कराया जाएगा, इस vaccine के जो molecules हैं, या इसका जो पूरा धाचा है इसके द्वारा, कि यह जो वाइरस है, यह आपके खिलाब काम करने वाला है, यह एक खत्रा है, और जैसे ही शरीर को यह मसूस हो जाएगा, कि यह हमारे लिए खत्रा है, वैसे ही शरीर इसके खिलाब अपना जो antibody निर्माड का काम है, वो शुरू करतेगा, यानि यहाँ काम हमारी body ही करेगी, लेकिन उसको प्रेरिद करने का काम जो है वो यह वैक्सिन करेगी, इस प्रकार से यह चलेगी, यह इसका धाचा है, तो यह प्राकृतिक प्रक्रिया है, इसमें कुछ medical या scientific नहीं है, प्रकृतिक खुद ऐसा करती, यहाँ पर जो भी infection फैलता है, उसके खिलाप अपनी जो immunity है, वो शरीर develop करता है, लेकिन यहाँ समय रहते हैं उसे develop कर ले, इसके लिए vaccine को डाला जा रहा है, अब इसमें आक्सफोर्ट का जो extra जैरिका है, उसकी covishield vaccine के बारे में आपने देखा, इसने coronavirus के खिलाप प्रतिरक्षा अनुक्रिया जो है, शुरू करने में काम्याबी हासिल की थी, मतलब ऐसा देखा गया कि यह काफी जादा वहाँ पर काम्याब सिद्धो होता है, इसके अलावा आप यह भी लिख सकते हैं, कि जो संक्रमण के विरुद्ध जितने भी टीके लगते हैं, यानि vaccine लगती हैं, उनमें इसे अग्रणी माना जाता है, यानि सबसे आगे माना जाता है, co-vaccine की अगर बात की जाए, तो यह भारत की एक मात्र, स्वदेशी vaccine है, विकास की अगर इसकी बात करें development कैसा हुआ, तो पीछे आपने देखा कि जो भारतिय चिकित्सा अनुसंधान परिशद है, यानि ICMR, और उसके अलावा वाइरोलाजी जो संस्थान है, मतलब NIV, उन दोनों के सहयोग से इसको develop किया गया है, इसका development इन दोनों के support से हुआ है, कारेपधिती इसकी क्या है, तो यह है एक inactivated vaccine है, यह जो co-vaccine आप देखते हैं, यह क्या है, यह एक inactivated vaccine है, जो कि रोग पैदा करने वाले जितने भी छोटे-छोटे सुक्ष्म जीव होते हैं, मतलब वाइरस होते हैं, उनको निश्क्रिय करने के लिए विक्सित किया गया है, यह क्या करेगा, उन्हें inactivate कर देगा, यानि निश्क्रिय कर देगा, इसके बाद इस TK को विक्सित करने के दोरान, जो रोख जनक या सुक्ष्म जीवों के प्रतिस्वैंग, प्रतिक्रिती बनाने की छमता है, उसको समाप्त कर दिया जाएगा, यानि वाइरस जो है, वो अपना परिवार बढ़ाता है, जैसे एक वाइरस आपके शरीर में गया, तो वो वहाँ पे तेजी से बढ़ने लगता है, उसका पूरा कुन्बा तयार हो जाता है, तो उसको ये कंट्रोल करने में मदद करेगा, ये को वैक्सिन का काम है, उसे आप देख रहे हैं, इसके बाद आप ये लिख सकते हैं कि इसका उद्देश्य जो न्यूक्लियो कैपसिट प्रोटीन है, जो कि वाइरस का अनुपर का लेयर होता है, यानि आवरन होता है, उसके खिलाप अपनी प्रतिरक्षा को डेवलप करेगा, असल में वाइरस पे कोई असर क्यों नहीं पड़ता है, मतलब ये इतने ज़्यादा, यहाँ जटिल क्यों बन जाते हैं, इनका इलाद जल्दी संभव नहीं हो पाता, क्योंकि इनका जो ऊपर का प्रोटीन है, जो कि इनकी अपर लेयर की रक्षा करता है, जिसको कि हम न्यूक्लियो कैपसिट प्रोटीन कहते हैं, तो उसके खिलाप ये अपनी इम्म्यूनिटी को टबलब करने में सहायता करेगा, यहाँ पे जो अच्छे अच्छे साइन्स के इसके लावा आप इसमें महतव क्या हो सकता है, तो महतव ये हो सकता है, कि भारत बायोटेक के दोड़ा विक्सिट जो को वैकसिन है, यह बृतेन में जो नए नए जो वाईरसन में, उनके खिलाप काफी जैदा इफैक्टिव होगी, ऐसा माना जा रहा जारा है, क्योंकि इ कामिल किये गए यह इसमें प्लस पॉइंट है तो यह लड़ने में जो वाइरस के खिलाफ लड़ाई है उसमें इसकी मदद करेगा यह कुछ बाते हैं और इम्यूनोजेंस क्या होता है ये थोड़ा इसमें सीखने वाली बात है तो इम्यूनोजेंस जो है एक प्रकार का उत्प्रेरक होता है जो की जो प्रतिरक्षा तंत्र होता है यानि इम्यूनिटी सिस्टम होता है और इसके अलामा जो सेल मेडियेटेड इम्यून होता है उसके आपको सर्दी जुकाम होता है तो आप एंटिबायोटिक्स लेते हैं हालां कि वाइरस को एंटिबायोटिक्स मार नहीं सकती लेकिन धीरे-धीरे उसका जो इन्फेक्षन है उसको कम कर देती है यह बात है। यह इसे ही बुखार होता है तो आप क्रोसीन खा लेते हैं मतलब आपको एक संतूश्टी होती है जैसे बुखार हुआ है तो मेरे पास दवा है क्रोसीन हम खालेंगे या कैलपॉल खालेंगे तो इससे वो ठीक हो जाएगा ऐसा आप सोचते हैं और ठीक भी हो जाता है तो वही हाल यहाँ पे इस vaccine का भी है लोगों के अंदर एक मानसिक संतोश और थोड़ी सी शांती रहेगी कि हमारे पास इलाज है यह सब चीजे हैं और इतना अगर आप लिख देते हैं तो यह sufficient माना जाएगा कुल मिलागर इसमें ज्यादा आपको जो इधर उधर की बाते हैं वो लिखने की बजाए इस चीज पर focus रहना है कि इसका पूरा system क्या है यानि को vaccine और जो covid shield है यह किस प्रकार से work करती है इसके अंदर ऐसा क्या है कि यह virus के खिलाब लड़ने में हमारी सहायता कर सकती है तो इसमें इतना ही और तब तक के लिए नमस्कार